Hello friends, welcome to Gargi classes. हम बात कर रहे थे मैपिंग की और मैपिंग में आज का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश। यूपी के बारे में पूरी डिटेल गेन करेंगे, जिसमें फिजिकल और पॉलिटिकल Maps को अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे। और ये पीडीएफ भी, भी देखो मैं बाद में शेयर कर देता हूँ टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम चैनल को, या फिर आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे Gargi Classes UPSC, तो आपको ये लिंक वहाँ पे मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए। वैसे मैं ये जो कंटेंट उठा रहा हूँ ये ऑक्सफोर्ड एटलस है, ऑक्सफोर्ड एटलस से पढ़ाया जा रहा है आपको इसमें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले फिजिकल पोर्शन देख लेते हैं। देखो यूपी मेनली लोकेटेड है नॉर्दर्न प्लेन्स वाले रीजन में। अगर आप नॉर्थ टू साउथ आओगे तो सबसे ऊपर ही ऊपर तो हिमालयन रग टेरन है, ठीक है। फिर उसके बाद में आ जाता है आपका नॉर्दर्न प्लेन्स, और फिर उसके बाद में डेक्कन प्लेट्यू। तो ऐसे में हम अभी प्लेन्स की पोर्शन में चल रहे हैं, और यूपी का पूरा एरिया ये मोर और लेस केवल और केवल नॉर्दर्न प्लेन्स में लोकेटेड है। और उसमें भी आप देखो ये जो गंगा प्लेन है, गंगा प्लेन इस वाले एरिया में आ जाता है, ठीक है। तो अब ले लेते हैं इनकी डिटेल लेफ्ट टू राइट। सबसे पहले तो देख लेते हैं कौन कौन से स्टेट्स के साथ में यूपी अपनी बॉर्डर शेयर करता है। तो ऊपर आप देख सकते हो उत्तराखंड है, इधर आप देख सकते हो वेस्ट में हरियाणा, और यहाँ पर फिर नई दिल्ली, ओके। फिर आप थोड़ा सा इधर आओगे वेस्ट की तरफ, नॉर्थ वेस्ट की तरफ हरियाणा, वेस्ट की तरफ नई दिल, दिल्ली और नई दिल्ली दोनों। और फिर वेस्ट की तरफ देखोगे तो राजस्थान भी बॉर्डर शेयर करता है, ये देखिए यहाँ पे राजस्थान भी बॉर्डर शेयर कर रहा है। फिर साउथ वेस्ट और साउथ की बात करो तो एमपी आ जाता है नीचे की तरफ, और इधर फिर ईस्ट की बात करो तो बिहार, नॉर्थ की बात करो तो नेपाल, और इसकी बॉर्डर साथ में आप देख सकते हो इधर झारखंड के साथ में भी शेयर होती है। तो इधर थोड़ा सा साउथ की तरफ इस इस तरफ आप देखोगे यहाँ पे पॉलिटिकल मैप में दिखाऊंगा और अच्छे समझ में आ जाएगा, छत्तीसगढ़ के साथ में बॉर्डर शेयर होती है यूपी की। अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट रिवर्स की। सबसे पहले बात करेंगे हम यूपी में। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं गंगा नेटवर्क की। गंगा रिवर के बारे में पहले बात कर चुके हैं, वीडियो प्लेलिस्ट में शेयर्ड है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, ओके। तो देखिए यहाँ पर गंगा उत्तराखंड से ओरिजिनेट हो गई थी, देवप्रयाग से गंगा बन गई। फिर उसके बाद में आगे जैसे जाती है तो फिर इसमें यमुना आकर के इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी ज्वाइन कर लेती है गंगा को, और उस जगह का नाम आप जानते हो क्या बोलते हैं, प्रयागराज, इलाहाबाद, ओके। अब अगर गंगा की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो सबसे पहले लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो रामगंगा पहली लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। फिर उसके बाद में इलाहाबाद, इसमें इलाहाबाद में आकर के राइट बैंक ट्रिब्यूटरी बड़ी रिवर्स की बात करें तो यमुना। फिर उसके बाद में थोड़ा और आगे चलोगे तो यहाँ पर बिहार में एंटर होने के बाद में पटना के पास में, ठीक है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है बड़ी एक और रिवर सोन रिवर, ठीक है। सोन का ओरिजिन होता है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बॉर्डर पे अमरकंटक है, अमरकंटक रीजन, वहाँ से ओरिजिनेट होती है ये। तो नर्मदा तो चली जाती है देखो उधर अरेबियन सी की तरफ, और सोन आती है किसकी तरफ, नॉर्थ, और एक तरह एक तरीके से नॉर्थ ईस्टर्न डायरेक्शन में फ्लो होती हुई और ज्वाइन कर लेती है गंगा को। ऐसे ही आप यहाँ पे घाघरा रिवर भी देख सकते हो, जो कि लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा की, वहीं पे सोन के कॉन्फ्लुएंस वाले रीजन में ही ये भी ज्वाइन करती है गंगा को लेफ्ट बैंक पे। और घाघरा की जो और दूसरी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें आप थोड़ा नॉर्थ में आइए, आपको थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो काली रिवर, ये काली रिवर बॉर्डर बनाती है उत्तराखंड और नेपाल के बीच में, और इसी काली रिवर के अपने कोर्स के चेंज करने के चलते एक ट्राइब, एक, एक ट्रायंगल है, ठीक है, लिम्पियाधुरा लिपुलेख वाला, उसमें कहीं कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है अभी इंडिया और नेपाल के बीच में। वो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, इंडिया कहता है वो हमारा पार्ट है, नेपाल कहता है हमारा, क्योंकि इंडिपेंडेंस से पहले फाइनल हुआ था कि नेपाल और इंडिया की बॉर्डर उत्तराखंड में ये काली रिवर डिसाइड करेगी। अब रिवर है ये तो कोर्स भी अपना डायरेक्शन भी चेंज कर सकती है, तो उसके चलते ही है। अब ये काली रिवर फिर बाद में एंटर होने के बाद में इंडिया में बन जाती है शारदा, ठीक है, और ये शारदा जो है वो घाघरा रिवर की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। इसी तरीके से सरयू रिवर जिसके किनारे पे अयोध्या लोकेटेड है, ठीक है, वो भी घाघरा रिवर की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। फिर घाघरा रिवर है ये अल्टीमेटली जाकर के अपना पानी डाल दे, डाल देती है गंगा में, जो कि गंगा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। ये देखिए गंगा इधर से आ रही है, ठीक है, और इधर से ये घाघरा इधर से आके अपना पानी ज्वाइन कर देगी। फिर घाघरा से थोड़ा आगे जाओगे पटना के, एग्जैक्ट पटना के पे, तो गंडक रिवर आती है, वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है गंगा की। फिर इससे आगे और आगे चलें अपन तो बिहार वाले रीजन में ही कोसी रिवर बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है गंगा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। ये देखिए कोसी, और कोसी भी सप्त कोसी से मिलकर बनी हुई रहती है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे सुन कोसी हो गई, अरुण है एक इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी, ऐसे ही कोसी रिजर्वायर बना हुआ है नेपाल में ही, ठीक है। तो ऐसा अलग अलग नाम की कोसी है, कोसी रिवर, और फिर ये सब मिलकर के कोसी रिवर बनाती है जो फिर बाद में गंगा में आके मिल जाती है, ठीक है। तो ये कुछ गंगा का नेटवर्क हमने देखा। राइट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें तो देखो यमुना की हमने पहले बात कर ली, यमुना का भी नेटवर्क मैंने शेयर किया हुआ है, प्लेलिस्ट में हमने बात कर ली थी। तो आप देख सकते हो कि यमुना भी उत्तराखंड से ओरिजिनेट होती है और फिर हरियाणा उत्तर प्रदेश की बॉर्डर बनाती हुई दिल्ली यमुना के किनारे ही बसा हुआ है। फिर उसके आगे आप देख सकते हो यमुना की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ की बात करो तो सबसे पहले तो देखो ये चंबल, यहाँ पर आके यमुना में मर्ज हो जाती है इटावा के पास में। इससे थोड़ा आगे चलोगे तो सिंध भी एक यमुना की ट्रिब्यूटरी है राइट बैंक। फिर आप देखते हो यहाँ पे बेतवा, फिर ये देखो केन, केन और बेतवा दोनों रिवर। केन में पानी का बहाव बेतवा के कंपैरिजन में ज़्यादा है और बेतवा जिस रीजन से पास होती है उस रीजन को बोला जाता है बुंदेलखंड।
ठीक है ना। तो ऐसे में केन के पानी की, पानी को ले जा करके और बेतवा में डालने की बात चल रही है। तो इससे क्या बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्शन भी हो रहा है कि आप बायोडाइवर्सिटी को क्यों ख़त्म करना चाह रहे हो, बीच में जितना भी आपका फॉरेस्ट एरिया है उसको ख़त्म करना पड़ेगा ऐसे। तो ये रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट है फर्स्ट, जिसको अप्रूवल मिल चुका है और काम भी जहाँ तक है शुरू हो गया है इस पर, ठीक है। पर वही बात अभी भी कहीं ना कहीं स्टे लगे हुए हैं काम शुरू होने से पहले ही। और अगर और दूसरी रिवर्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो गोमती रिवर, ये देखिए यहाँ पर गोमती रिवर भी गंगा की ही लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है। ओके, तो ये नाम आप ज़रूर ध्यान रखोगे एक एक के। और फिजिकल रीजन वाइज देखें तो north western region of UP, इसको बोला जाता है रोहिलखंड प्लेन्स, ठीक है। सेंट्रल जो प्लेन्स है गंगा के उनको अवध प्लेन्स बोला जाता है, और बाकी जो मेन रिवर है जिसका पूरा नेटवर्क यूपी में फैला हुआ है वो है रिवर गंगा, उसी का नेटवर्क यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये देख सकते हो राप्ती रिवर, राप्ती भी अल्टीमेटली गोमती में मिल जाती है और गोमती फिर बाद में फाइनली किस में जाके गिर जाएगी, गंगा में। ये भी एक नेटवर्क है। तो ऐसे में देखो फिजिकल में तो यूपी का यही है, बट यूपी से थोड़ा साउथ में चलोगे तो एमपी आ जाएगा, वहाँ पर आपके लिए बहुत कुछ देखने को है। वैसे एमपी हम आगे डिस्कस करेंगे, पर लगे हाथ जब दिया हुआ ही है मैप में तो एक बार देख लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये एमपी में मालवा प्लेट्यू, इस मालवा प्लेट्यू का एक्सटेंशन राजस्थान तक भी है, ठीक है। राजस्थान में साउथ ईस्टर्न प्लेट्यू है ना, हाड़ौती प्लेट्यू, वो मालवा का एक्सटेंशन है, ठीक है। ऐसे ही बुंदेलखंड आप देख सकते हो, वाटर स्कैर्स रीजन, यहाँ पे पानी की बहुत कमी रहती है। सिमिलरली यहाँ पे विंध्यन स्कार्प देख सकते हो, ठीक है, विंध्यन रेंज ये रही आपके, बंदेर प्लेट्यू, और यहाँ पे आप देख सकते हो ये तो हो गया बुंदेलखंड और ये है बाघेलखंड। तो दोनों में कंफ्यूज मत हो जाना, बाघेलखंड ईस्ट में है और बुंदेलखंड वेस्ट में है, तो ये नाम आप ज़रूर ध्यान रखोगे। और आगे अगर चलें तो फिर आप एंटर हो जाते हो छत्तीसगढ़ वाले रीजन में। ये देखिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ में हजारीबाग रेंज है और रामगढ़ हिल्स है। हजारीबाग रेंज और हजारीबाग प्लेट्यू दोनों में आप कंफ्यूज नहीं हो। हजारीबाग बाग रेंज तो देखो छत्तीसगढ़ में ज़्यादातर है, थोड़ा सा हिस्सा झारखंड में भी है, जबकि हजारीबाग प्लेट्यू है ना वो झारखंड में है। वो जब हम झारखंड का मैप डिस्कस करेंगे तब वो डिटेल में आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से आप देख सकते हो यहाँ पे सोनार हिल्स, इस सोनार हिल्स का थोड़ा सा हिस्सा यूपी में भी है, ठीक है। यहीं पर एक जगह है जिसका नाम है रेणुकूट, सोनार हिल्स में, जो एल्यूमिनियम के लिए फेमस है। अभी देखेंगे पॉलिटिकल मैप में, पहले एक बार ये फिजिकल मैप कंप्लीट कर लें, ठीक है। ये देख सकते हो यहाँ पर अमरकंटक, यहाँ पे ये एनसर्कल किया हुआ, थोड़ा सा ब्लर है, दिख सकता है आपको अमरकंटक। अमरकंटक से ही आप देख सकते हो इधर की तरफ तो जा रही है देखो नर्मदा, और अमरकंटक से ही आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाती हुई देख सकते हो सोन रिवर, ये देख सकते हो यहाँ पे आप। रुकिए एक सेकंड मैं बताता हूँ, ये रही सोन रिवर और इसको आप ट्रे, ट्रेस करते करते यहाँ तक आ जाओगे। ये देखो ये रही सोन, ठीक है। तो अमरकंटक वाले रीजन से, अमरकंटक पीक है, ठीक है, यहाँ से ओरिजिनेट होती है। और जो रिवर्स का पैटर्न होता है ओरिजिन होने का, उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो अमरकंटक से आप देखोगे सेंट्रीपीटल, ठीक है, बाहर की तरफ निकल रहा है ये, ठीक है, एक सेकेंड। और इसके अलावा दूसरे इंपॉर्टेंट हिल्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो महादेव हिल्स, ये रही महादेव हिल्स। फिर इसके बाद में इधर आओगे तो मेकाल हिल्स, यहाँ पर आप देख सकते हो बाघेलखंड वाले रीजन में, ये हो ही गया था बाघेलखंड ऑलरेडी। ये यहाँ पर है Kaimur hills, Vindhyan range, Bhander plateau, ये विंध्यन स्कार्प, ये बुंदेलखंड। ये कुछ इंपॉर्टेंट रीजन है, आप ईस्ट टू वेस्ट इनको लोकेट करके ध्यान से रखोगे कि हम जैसे ही ईस्ट टू वेस्ट जाते हैं तो इस तरीके से हम, हाँ तो बेसिकली यहाँ पर मैं अमरकंटक से रिवर्स के ओरिजिन के बारे में बता रहा था, वो सेंट्रीपिटल नहीं सेंट्रीफ्यूगल है, राइट, आउटवर्ड, यहाँ से रिवर्स बाहर की तरफ निकल रही है, ओके। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। और रेडियल भी बोल दिया जाता है कि इस तरीके से पीक है और पीक के चारों तरफ से रिवर्स इस तरीके से ओरिजिनेट हो रही है बाहर की तरफ, आउटवर्ड, ठीक है। और अगर देखें कुछ और important locations point of view से, तो लगभग लगभग देखो फिजिकल तो ऑलमोस्ट कवर्ड है। अब चलते हैं पॉलिटिकल मैप पे। यूपी के पॉलिटिकल मैप की अगर बात करें तो आपके सामने ये ग्रीन वाला जो स्टेट है ये यूपी है। स्टेट्स की बात करें तो बता दिया था उत्तराखंड, इधर हरियाणा, फिर दिल्ली, राजस्थान, फिर देखोगे एमपी, इधर आ जाओगे तो छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के अलावा इधर आप देखोगे झारखंड और बिहार, और नॉर्थ में अगर आप देखो तो नेपाल है लोकेटेड। तो इन सभी से एक तरीके से चारों तरफ से घिरा हुआ है। प्लेन एरिया है ये हमें पता ही है, तो हाईली डेंस एरिया है ये, यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत है एरिया वाइज, क्योंकि प्लेन है, प्लेन एरिया में पानी की कमी नहीं है और दूसरा फर्टाइल सॉइल है, तो सिटीज़ भी आपको बहुत ज़्यादा कंजेशन में दिखाई देगी और उससे ज़्यादा कंजेस्टेड आपको बिहार दिखेगा, ठीक है। तो देख लेते हैं वेस्ट टू ईस्ट की तरफ मूव करेंगे इसमें। सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख लो कि नेपाल बॉर्डर पर दुधवा टाइगर रिजर्व लोकेटेड है, जो कि यूपी में लोकेटेड है, ठीक है। वेस्ट टू ईस्ट अगर चलें तो आप यहाँ पर देख सकते हो मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर के अलावा फिर आप जैसे नीचे आते हो मेरठ आ जाता है, मेरठ से नीचे आते हो यहाँ पर गाजियाबाद, और गाजियाबाद से फिर आप दिल्ली में एंटर हो ही जाते हो, ठीक है। इससे थोड़ा और आगे आ जाओ, यहाँ पे आप नीचे की तरफ और अलीगढ़, तो ये नॉर्थ टू साउथ सीक्वेंस आपको क्लियर है। फिर आप इधर आओगे थोड़ा सा यमुना की तरफ तो मथुरा आ जाएगा, मथुरा से थोड़ा और साउथ में चलोगे तो साउथ ईस्ट में चलोगे तो आगरा आ जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं यूपी की।
इससे फिर हम जैसे ही ईस्ट की तरफ मूव करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो कन्नौज, ट्राईपार्टाइट बैटल, हिस्ट-, हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं, एंशिएंट हिस्ट्री में ट्राईपार्टाइट बैटल, ठीक है, तो वो कन्नौज को लेकर के ही होता है जो यूपी में लोकेटेड है, ठीक है। इससे आप जैसे ही इधर जाओगे वेस्ट की तरफ तो यहाँ तक ऊपर तक, गंगा पे ही लोकेटेड है कन्नौज भी। फिर इससे थोड़ा आगे साउथ ईस्ट की तरफ आओगे तो ये देखो कानपुर भी यहाँ पर ही लोकेटेड है, गंगा रिवर पे ही। यहाँ पर ये देख सकते हो इटावा, और इटावा के पास में ही ये जो चंबल रिवर है ये मर्ज होती है किसके साथ में, यमुना के साथ में। फिर आगे चलते हैं, अगर यूपी का ये थोड़ा सा ये वाला हिस्सा देखिए तो एमपी और एमपी के अंदर की तरफ थोड़ा सा इंसर्टेड है, राइट। तो ऐसे में इस एरिया में हमने देखा था, अभी क्या बोल रहे थे हम इसको, बुंदेलखंड। बुंदेलखंड वाले रीजन में ही यहाँ पर है झांसी, और झांसी से ही पास में इधर वाले रीजन में आता है ग्वालियर, ठीक है। तो 1857 रिवोल्ट में जब हम पढ़ते हैं ना झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के बारे में, तब इनके बारे में ग्वालियर झांसी इनके बारे में बात हम पढ़ते हैं। और बेतवा रिवर इधर से फ्लो होती है, वो हमने देख ही लिया था, केन रिवर के बारे में देख ही चुके हैं। अब चलते हैं फिर से मेन यूपी की तरफ। लखनऊ बिल्कुल सेंटर में लोकेटेड है, मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ आपको, थोड़ा समझ में आए। देखिए यहाँ पर लोकेटेड है लखनऊ, ओके। फिर इसके अलावा दूसरी और सिटीज़ की बात करें, हमने अभी देखी थी सरयू रिवर, ठीक है, सरयू जो कि घाघरा रिवर की ट्रिब्यूटरी, उसी के किनारे पर अयोध्या लोकेटेड है, ये यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे गोरखपुर देख सकते हो, गोरखपुर से इधर जाओ, यहाँ पे गंगा रिवर पे ही वाराणसी लोकेटेड है, ठीक है। वाराणसी के पास में मुगल सराय, ये वो भी यूपी में लोकेटेड है। फिर आप यहाँ पे बक्सर देख रहे होंगे, पर ये बिहार में है, ध्यान रखें बक्सर यूपी में नहीं आता। हाँ बॉर्डर पे लोकेटेड है, यूपी बिहार बॉर्डर पे, जहाँ पे बैटल ऑफ बक्सर हुआ था। तो आप जानोगे स्टेट कौन सा है, स्टेट है यहाँ पर बिहार, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशन, रेणुकूट की मैंने आपको बात की थी, ये देखिए यहाँ पर रेणुकूट, और ये देखिए गोविंद वल्लभ पंत सागर, ये एक डैम रिजर्वायर है, वाटर रिजर्वायर। ये गोविंद वल्लभ पंत रिजर्वायर एमपी और यूपी बॉर्डर पे है और ये लोकेटेड है रिहंद रिवर पे, यहाँ पे आप देख सकते हो। और रिहंद रिवर है वो सोन की राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखोगे। गोविंद वल्लभ पंत सागर कहाँ पर है आप बता दोगे, यूपी एमपी बॉर्डर पे, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस थी। ये देखिए सारनाथ वाराणसी के पास में ही है, सारनाथ यूपी में ही, ये भी आप ध्यान रखेंगे। कई बार लोकेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एंशिएंट हिस्ट्री इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर रायबरेली, लखनऊ से साउथ ईस्ट की तरफ अगर चलते हो तो, ओके। तो जित और बाकी तो आप एक बार खुद नज़र डालोगे और समझ में आ जाएगी, ठीक है। चलिए यूपी में इतना ही था, मेन कंटेंट जो था वो हमने देख लिया है। बाकी और कुछ बच रहा हो तो आप एक बार पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, मैंने लिंक बताई दिया, टेलीग्राम चैनल का शेयर किया हुआ है, डाउनलोड कर लेना वहाँ से। Okay, thank you.